दोस्तों अभी तक अपने फोन का रैम बढ़ाने के लिए हम तरह तरह के एप्लीकेशन को यूज करते थे, लेकिन आज हम आपको यह बताएंगे कि अगर आपके फ़ोन में फोर जी बी रैम दिया हुआ है तो आप उस फोर जी बी रैम को सिक्स जी बी और एट जी बी तक कर सकते हैं। कैसे करना है सब कुछ हम आपको लाइव दिखाएंगे। अभी जो मेरे पास फ़ोन है वह फोर जी बी रैम है इसके अंदर, और हम इसको फोर जी बी से सिक्स जी बी और एट जी बी रैम आपको कर कर दिखाने वाले हैं। तो दोस्तों यदि आपके फ़ोन में भी रैम कम है और आप रैम से परेशान हैं, ज़्यादा कुछ डाउनलोड नहीं कर पाते हैं, तो आज की इस वीडियो को पूरा देख लीजिए। आप बिना किसी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को इंस्टॉल किए अपने फोन की सेटिंग से आप अपने फोर जी बी रैम को six G B eight G B तक बढ़ा सकते हैं। कैसे बढ़ाना है सब कुछ इस वीडियो में बताऊंगा, स्टेप बाय स्टेप। वीडियो पूरा कंप्लीट देखिएगा, एक भी स्टेप मिस मत कीजिएगा। तो दोस्तों ज़्यादा समय ना वेस्ट करते हुए वीडियो को करते हैं स्टार्ट और बताते हैं कि कैसे फोर जी बी रैम से एट जी बी रैम हमें करना है। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले हमें आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन पर दबा के ऑल के ऊपर में क्लिक कर दीजिए, ताकि हम जो भी वीडियो बनाएं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। और यहाँ पर कमेंट बॉक्स है, इस कमेंट बॉक्स में आप यह लिख सकते हैं आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। तो इतना सा काम आप प्लीज कीजिए मेरे दोस्तों। आइए दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताते हैं कि किस तरीके से आप अपने फोन के फोर जी बी रैम को एट जी बी तक बढ़ाएंगे, लेकिन उसके लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखना होगा। आपके पास कोई सा भी स्मार्टफोन है और उसमें फोर जी बी रैम दिया हुआ है या उससे भी रैम कम है तो उसको आप डबल कर सकते हो। पहले यह सेटिंग किसी भी फोन में नहीं था, लेकिन कुछ ही दिनों से यह सेटिंग देखने को मिल रहा है, और कहां मिल रहा है वही आज इसके इस वीडियो में बताऊंगा। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम आपको लाइव करते हैं, हम अपने फोन में दिखाते हैं, उसके बाद आप अपने फोन में कर लीजिएगा। तो सबसे पहले आपको अपने फोन की सेटिंग पे चले जाना है। फोन की सेटिंग पे जब आप जाओगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा बैटरी एंड डिवाइस केयर, इसके ऊपर में आपको एक बार टैप कर देना है। जब इसके ऊपर में आप टैप करोगे तो आपको यहाँ पर इतने सारे ऑप्शन खुलकर सामने आ जाएंगे। ऊपर में बैटरी, स्टोरेज एंड मेमोरी, आपको यहाँ मेमोरी का ऑप्शन होगा, इस मेमोरी के ऊपर में आपको क्लिक करना है। जब यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा और आपके फोन का जितना भी रैम होगा वह यहाँ पर शो हो जाएगा। तो मेरे फोन का देख सकते हैं फोर जी बी रैम है, यहाँ पर फोर जी बी लिखा हुआ है। अब हम इसको फोर जी बी से सिक्स जी बी और एट जी बी तक करना चाहते हैं, तो कैसे करेंगे ध्यान से समझिएगा, यहीं पर समझने वाली बात है। अगर आपके फोन में यह सेटिंग नहीं है तो भी मैं बताऊंगा लास्ट में कि आपको कैसे यह सेटिंग आपको देखने को मिलेगा।
तो जैसे ही यहाँ सेटिंग पर आप आएंगे तो आप क्या देखेंगे कि नीचे की ओर आपको एक यहाँ पर ऑप्शन जुड़ा हुआ है रैम प्लस, इसके ऊपर में आपको एक बार टैप करना है। जब इसके ऊपर में आप टैप करेंगे तो यहाँ पर आपको देखिए साफ साफ लिखा हुआ है two G B and four G B. यहाँ पर बोलता है कि आप दो जी बी और फोर जी बी स्टोरेज के बढ़ा सकते हैं। कैसे बढ़ाना है ध्यान से समझिए। जैसे कि मान लीजिए पहले से आपके पास फोर जी बी रैम तो है ही और आप चाहते हो कि दो जी बी और प्लस कर दूं तो या चार जी बी प्लस कर दूं, तो मैं दो जी बी प्लस कर कर दिखाता हूं, उसके बाद आप चार जी बी भी उस तरीके से कर सकते हैं। तो यहां पर दो जी बी के ऊपर में आपको टैप करना है। जब यहां पर आप टैप करोगे तो यहां पर रीस्टार्ट फोन करता है करने के लिए आपको इस रीस्टार्ट बटन पर आपको टैप कर देना है। जैसे ही रीस्टार्ट पर क्लिक करोगे तो आपका फोन रीस्टार्ट होगा और थोड़ी देर के बाद आपका फोन ऑन हो जाएगा। उसके बाद हम आपको बतलाते हैं। तो दोस्तों थोड़ी देर के अंदर में आपका फोन जब रीस्टार्ट होगा तो देखेंगे कि यहाँ पर रैम प्लस में दो जी बी आपका ऐड हो जाएगा। और यहाँ पर जब आपको फिर से क्लिक करोगे तो यहाँ पर देखेंगे कि दो जी बी पर सेट होगा। तो पहले का फोर जी बी और अब का दो जी बी यानी कि सिक्स जी बी आपका रैम हो गया। अगर आप चाहते हो कि अब हम अपने फोन के आठ जी बी रैम कर लें तो पहले से तो आपका चार जी बी है ही, उसके बाद अब आपको इस फोर पे क्लिक कर देना है और वैसे ही फोन को रीस्टार्ट कर देना है। रीस्टार्ट करोगे फोन बंद होगा, थोड़ी देर के बाद ऑन होगा और आपके स्टोरेज फिर से चार चार आठ हो जाएंगे। तो दोस्तों इस तरीके से बहुत ही आसानी से यह सेटिंग आप कर सकते हो। लेकिन कुछ दिन पहले यह सेटिंग किसी के फोन में नहीं दिया था, तो बहुतों के फोन में नहीं, सारे के फोन में यह सेटिंग अब देखने को मिलेगा। लेकिन जिन लोगों ने अभी तक इस सेटिंग को ऑन नहीं किया होगा उनके फोन में नहीं दिखेगा। तो अगर आपके फोन में यह सेटिंग नहीं दिख रही है उसके लिए आपको अपने फोन की सेटिंग में जाना है। ध्यान से वीडियो को देख लीजिए। आपको अपने फोन की सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद में आपको एक सेटिंग और कर लेना है। यहाँ पे अपने फोन की सेटिंग में आने के बाद में थोड़ा सा इस तरीके से स्क्रॉल करते हुए नीचे की ओर बढ़िएगा तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा सॉफ्टवेयर अपडेट। ध्यान से देखिए, हर फोन में यह सेटिंग होती है सॉफ्टवेयर अपडेट। आपको इस सॉफ्टवेयर अपडेट के ऊपर में क्लिक कर देना है और यहां पर देखना है कि आपकी जो लास्ट अपडेट आई हुई है कब आई है। तो हमारी चौबीस फरवरी को लास्ट अपडेट आई थी, तो मैंने अपने फोन का अपडेट कर दिया था, तो यह फीचर हमको देखने को मिल गया था। और आपको अगर कोई अपडेट आई है और आपने अभी तक अपडेट नहीं किया है तो सबसे पहले आप अपने फोन को अपडेट कर दे, उसके बाद आपको यह फीचर देखने को मिल जाएगा। यह सेटिंग हम आपको सैमसंग के फोन में बता रहे थे। अगर सैमसंग का डिवाइस है तो सेम प्रोसेस जैसे मैंने किया वैसे कीजिएगा, और दूसरी कंपनी का फोन है तो सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद में आपको यह सेटिंग मिल जाएगी। तो इस वीडियो में हम आप लोगों को यही बता रहे थे कि जिनके पास फोर जी बी रैम है वह सिक्स जी बी और एट जी बी कैसे करेंगे। हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।